इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Tolsama 15 Tablet रक्त में सोडियम के स्तर में कमी के इलाज में इस्तेमाल की जाने वाली दवा है। यह रक्त में सोडियम के स्तर में कमी का इलाज करता है, जो हार्ट फेल्योर, सिरोसिस और एंटीडायूरेटिक हार्मोन यानी कि सियाद सिंड्रोम जैसी समस्या के कारण हो सकता है। Tolsama 15 Tablet भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है। डॉक्टर द्वारा निर्धारित अनुसार ही इसे लिया जाना चाहिए। आपका डॉक्टर निर्णय लेगा कि इस दवा की कितनी खुराक और आपको उसे कितनी बार लेना चाहिए। अधिकतम लाभ पाने के लिए आपको इस दवा को नियमित रूप से लेना चाहिए। जब तक आपका डॉक्टर नहीं कहता, दवा लेना बंद न करें, चाहे आपको बेहतर महसूस होने लगे। इस दवा के उपयोग से बार बार पेशाब करने की इच्छा, नोक्टुरिया यानी कि रात में बार बार पेशाब लगना, मुंह में सूखापन, तेज प्यास लगना और कब्ज जैसे कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। अगर इनमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट समय के साथ दूर नहीं होता है या और भी खराब होता है तो डॉक्टर को बताएं। इस दवा का उपयोग करने से पहले अगर आपको अपने किडनी या लिवर में कोई समस्या है तो अपने डॉक्टर को सूचित करें। यह दवा लेते समय आपका डॉक्टर आपके खून में सोडियम लेवल की निगरानी करेगा। आपको अपने डॉक्टर को उन अन्य सभी दवाओं के बारे में भी बताना चाहिए जिन्हें आप ले रहे हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।